दोस्तों जैसा कि मॉडल आप देख पार हैंगे जिसका साज है 18x30 house plan या 18x30 आपको मैं आप डिसक्स करने वाला हूँ फूल डेडल के साज ही मॉडल आपको देख पार हैंगे हमारे एक सब्सक्राइबर तुमके कहने पर डेजाइन किया है और बहुते उम्दा बेतरीन मॉड आपके लिए तो बने इस वीडियो में मैं फूल डेटेल के साथ बात करूंगा इसका जous work डिसक्स करोंगा ग्राउन फोल में कितने रूम है कितने बैड रूम है और इसका फ स्ट फॉल और इसका शेकी ह्एंड फूल तो आप पूरा प्रपर नकसा देख मिए पूरे वीड यहां पर एक आइडिया ले सकते हैं तो चलो ज्यादा देर न करते हैं हम डिजाइन को डिसकस कर लेते हैं तो आपको सामने से ऐसा दिखने वाला है जिसका साइज अठारा फिट चाड़ाई है और लंबाई की बात करें तो 30 फिट है तो फ्रंट से यह मौडल आपको ऐसा दिखेगा अगर इसका हम टॉप वी देखें इस साइड से देखने वाला है तौप से आपको ऐसा दिखेगा तो यह मैंने डिजाइनिंग के लिए फिलाल दिया है आप देख रहे हो गई ही इनिट का डिजाइन दिया है फ्रंट में भी के लिए कुछ parts मैंने दे रखे हैं तो चलो पूरे discuss कर लेते हैं सब से हरमेशा की तरीके से मैं आपको transparent करके पहले ये model दिखाने वाला हूँ तो जैसे आप transparent करते हैं तो दिवाले आपके hide हो जाते हैं तो transparency में ये model आपको ऐसा दिखेगा bed room और stairs और सब कुछ आपको transparent दिखता है जो की बेतरी इंशा आपको एक model और look देता है तो चलो इसकी transparent से remove करके हम इसको ले चलते हैं और पोजीशन पर और इसको discuss कर लेते हैं प्रॉपर तरीके से तो सबस्क्राइब ग्राउंड फ्लोर को हम ले चलेंगे इस से अब जैसे enter करते हैं तो आपको यह मिल जाता है और यहीं पर आपको stairs else है की मिलेंगे क्योंकि जगह काफी कम है तो आपको यहाँ पर else है का stairs मतलब की जीना देना पड़ेगा देखिए का आप जो देख पा रहोंगे इदर से आप चड़ेंगे ऐसे जाएंगे और फिर से आपको अपनी तरफ को मोड़ जाना है और आपको front में एक bedroom मिल जाता देखिए का जिसका gate मैंने front से भी दिया है शामने से और उसमें window दे दी ventilation के लिए और एक door मैंने यहाँ से भी दे दखा है इसमें अब जैसे आप इस वाले फ्लोर में आपको यहाँ पर एक gate लगा है और इस gate से आप जैसे यहाँ पर enter करते हैं तो आप देखीगा यहाँ पर आपको सब से पहले मिल जाते हैं पीछे दो bedroom एक same size के हैं आपको 23 दो bedroom मिलते हैं इसमें जाने के लिए आपको इस यहाँ से डोर दिया है मैंने और इस रूम में जाने के लिए यहाँ से डोर दिया है side में आपको मिल जाता प्रॉपर तरीके से kitchen जो कि मैंने काफी open मना रखी है यह ventilation के लिए यह आपको पुरा kitchen का एरिया है और इथर आपको मिल जाता है लेटरिंग एंड बातरूम कमाइंड जो आप पेड़ेपेंड करता है अगर आप सेपरेटर करना चाहते हैं तो सेपरेट भी कर सकते हैं तो यह पूरा डिजाइन था फ्रस्ट फ्लोर ग्राउंड फ्लोर का जिसमें आपको तीन बैट डूम मिलत और और सारी चाहिए सेम है सिर्फ यहां का पीछे का जो भी एरिया तती दो रूम विल्कुर सेम टू शेम है दोनों रूम और बस यहां पर रूम तो उसे हटा दिया है मैंने सिर्फ विंडलेशन लिए को अगर यह आप जगए खोल देंगे आप सामने आपके तो बहुत ही दो से डाई फुट के जिसे आप बहार आ जा सकें वो आप पर डेपरिंड करता है मैंने यहां नहीं दिया है और आपको लेटरिंग वातरूम इस फ्लोर पर मिल जाती किचिन को मैंने हटा दिया है और दो बेड्डूम और यह आपका वही प्रोपर तरीकी जैसे नीचे था टॉफ फ्लोर पर जो कि आपको ऐसा दिख रहा होगा देखें के टॉफ फ्लोर फिलाल सारे रूम हटा दिये मैंने स्रफ यह इस्टेर्स थी उसको ढग दिया है जिसमें यहां पर शासे पानी नह जाए कोई आपको दिक्कत ना हो और मैंने इसको पूरा प्रोपर तरीके से इसका इंतिजाम कर दिया और ढग दिया आप इसके ऊपर यहां पर टंकी रखवा सकते हैं जिससे आपका घर बर में पानी की सप्लाई होगी तो यह पूरा मॉडल था 18-30 का फ्रेंट से आपको ऐसा दिख रहा है आप देख पा रहे होगे बहुत बेतरीन लोग है तो यह कमेंट करके बता हैं अगर आप कोई स्पेसिफिक मॉडल डिजाइन करवाना चाहते हैं तो हमें कमेंट करें और हम उसको डिजाइन करेंगे तो प्लीज दूस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलिएगा जिसका नाम है इसमाल हाउस प्लान और हमारे वीड को लाइक शेज जरूर कर दें थैंक्स वाचिंग